Sushant Singh Rajput suicide mystery में एक नया मोड़ आ गया है। दरअसल सुशांत सिंह राजपूत सुसाइड केस में सुशांत के पिता ने उनकी गर्लफ्रेंड रिया चक्रवर्ती पर सनसनीखेज आरोप लगाए हैं। जानकारी के मुताबिक सुशांत सिंह के पिता ने रिया चक्रवर्ती पर पटना में एफआईआर दर्ज करवाई है। ये एफआईआर दर्ज करवाते हुए उन्होंने कहा कि रिया ने सुशांत को सुसाइड करने के लिए उकसाया था। वहीं अब बिहार पुलिस इस मामले की जाँच में जुट गई है। दरअसल सुशांत की मौत को एक महीने से ज़्यादा हो चुका है, लेकिन अब तक इस केस का कोई भी ठोस सबूत नहीं मिल पाया। फैंस अब तक भी सुशांत सुसाइड केस को मर्डर मिस्ट्री बता रहे हैं। हाल ही में सुशांत के पिता ने केस दर्ज करवाते हुए अपने बयान में कहा कि मेरा बेटा फ़िल्म लाइन छोड़कर केरल में ऑर्गेनिक खेती करना चाहता था, लेकिन रिया ने इस बात का काफ़ी ज़्यादा विरोध किया और कहा कि तुम कहीं पर नहीं जाओगे और अगर मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं मीडिया में तुम्हारी मेडिकल रिपोर्ट दे दूँगी और सबको बता दूँगी कि तुम पागल हो। खबरों के मुताबिक जब रिया को लगा कि सुशांत उनकी बातों को नहीं मान रहे हैं और उनका बैंक बैलेंस भी बहुत कम रह गया है, तो रिया सुशांत के घर से काफ़ी सारा महत्वपूर्ण सामान ले गई थी। सुशांत के पिता ने आगे बताया कि उसने मेरे बेटे सुशांत का फ़ोन नंबर अपने फ़ोन में ब्लॉक कर दिया था। इसके बाद सुशांत ने मेरी बेटी को फ़ोन किया और कहा था कि रिया मुझे कहीं फंसा देगी, वो यहाँ से काफ़ी सामान लेकर चली गई है और मुझे धमकी देकर गई है कि अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो तुम्हारे इलाज के सारे कागज़ मीडिया में दे दूंगी और कह दूंगी कि तुम पागल हो, तुम्हें कोई काम नहीं देगा तो तुम बर्बाद हो जाओगे। जानकारी के मुताबिक रिया की मुलाकात सुशांत से 2019 में हुई थी। उस समय तक सुशांत पूरी तरह से ठीक है, उन्हें कोई भी मानसिक रोग नहीं था। लेकिन इस बात की जांच होनी थी कि ऐसा क्या हुआ कि रिया से मिलने के बाद सुशांत डिप्रेशन में आ गए और ज़्यादा परेशान रहने लग गए। वहीं इस बात को लेकर सुशांत परिवार ने सवाल पूछा था। उन्होंने पूछा था कि सुशांत मानसिक बीमारी को लेकर इलाज चल रहा था तो इस बारे में उनके परिवार वालों से कंसल्ट क्यों नहीं किया गया। इसके अलावा सुशांत के परिवार ने रिया पर यह भी आरोप लगाया है कि सुशांत को ट्रीटमेंट देने के दौरान अपने घर ले गई थी, उसे ओवरडोज भी दिया था, लेकिन इस पर रिया का कहना था कि तब सुशांत को डेंगू था। जानकारी के मुताबिक सुशांत के पिता ने यह भी बताया कि रिया सुशांत को कोई भी नई फिल्म साइन नहीं करने देती थी। रिया का कहना था कि वो जो भी नई फिल्म आएगी उस फिल्म में अगर उसके अपोजिट एक्ट्रेस रिया होगी तो ही वो फिल्म साइन करे, वरना नहीं करे। वहीं उनके पिता ने आगे बताया कि जब से रिया आई है उन्होंने सुशांत के पुराने और भरोसेमंद स्टाफ को भी हटा दिया था और उसके बदले उन्होंने नए स्टाफ को घर में काम के लिए रखा था। इन स्टाफ के सहारे सुशांत को माइक्रो स्तर पर मैनेज करना चाहती थी। दिसंबर 2019 में रिया ने जानबूझकर सुशांत का मोबाइल नंबर बदलवाया ताकि वो अपने घर वालों से बात ना कर सके। वहीं रिया सुशांत को पटना के होम टाउन भी नहीं जाने देती थी।
इन सब के अलावा Riya पर यह आरोप भी सुशांत के पिता ने लगाया है कि साल 2019 में सुशांत के खाते में 17 करोड़ रुपए थे, लेकिन कुछ महीनों में 15 करोड़ रुपए को कई ऐसे अकाउंट में ट्रांसफ़र किया गया जो सुशांत के साथ लिंक नहीं थे। इस बात की जांच होनी चाहिए कि Riya और उनके साथियों ने कितने पैसों का फ्रॉड किया है। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।